भी कपल काफ़ी दिनों से परेशान चल रहे हैं, उनका Baby अगर conceive नहीं हो रहा है तो बिल्कुल निराश हताश होने की ज़रूरत नहीं है। आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं। मेरे चैनल से बहुत सारे लोगों का conceive हुआ है, मेरे सब्सक्राइबर का अच्छा अच्छा फीडबैक आया है, इसलिए मैं आपको यही रिकमेंड करूंगी कि आप पहले वीडियोस देखिए। वीडियोस काफ़ी आसान लैंग्वेज में होते हैं, जिसको समझने में, कहीं टिप्स को फॉलो करने में आपको कहीं परेशानी नहीं आएगी। तो टिप्स को फॉलो करिए और जल्दी से जल्दी गर्भधारण के आप लाभ उठा सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का conceive हुआ है तो डेफिनेटली आपका भी conceive होगा। इसी उम्मीद के साथ ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बेसिकली बहुत सारी महिलाएं कुछ ऐसी गलतियां करती हैं उनकी पूरी मेंस्ट्रुएशन साइकिल में, यानी कि जिस दिन उनका पीरियड आता है तब से लेके नेक्स्ट पीरियड के डेट तक कुछ ऐसी गलतियां होती हैं जिसके वजह से Baby Conceive नहीं हो पाता है। अगर सारे फेवरेबल कंडीशंस हैं फिर भी Baby Conceive क्यों नहीं हो पा रहा है, तो वो बेसिक गलतियां मैं आपको आज बताऊंगी। तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। पहली जो चीज़ होती है, जो कि पहली गलती होती है, आपके मेंस्ट्रुएशन के टाइम पे, यानी कि आपके पीरियड के टाइम पे अगर आप हेयर को वॉश करते हैं तो ये एक बहुत बड़ी गलती होती है। उसके ऊपर सेपरेटली मैंने वीडियोस बनाए हैं कि आखिर इसका साइंटिफिक रीज़न क्या होता है, क्यों हेयर वॉश नहीं करना चाहिए ताकि आपको Baby Conceive करने में प्रॉब्लम होती है। तो अगर आप देखना चाहोगे तो आप आई बटन पे उस वीडियो की लिंक मैं डाल दूंगी, तो देख लीजिएगा ज़रूर। सेकंड इंपॉर्टेंट जो गलती होती है कि जो कपल्स अगर Baby Conceive करना चाहते हैं उनको सबसे पहले आपके Ovolution का ज्ञान होना ज़रूरी होता है। अगर महिलाओं और पुरुषों को Ovolution का ज्ञान नहीं होगा तो जब भी अगर आप Relation प्लान करते हैं उसी उसकी प्रेगनेंसी नहीं रुकती है, प्रेगनेंसी ना रुकने के चांसेस बनते हैं। तो मैं आपको यही बोलूँगी कि अपने Ovolution Day को ट्रैक करिए। कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट जो Ovolution के लक्षण होते हैं उसको आपको नोटिस करना है। Ovolution को अगर आपने ट्रैक कर लिया, एक संभावित दिन जिस समय आपके शरीर से अंडा रिलीज होता है उसके दो दिन पहले या दो दिन बाद तक अगर आप Relation प्लान करते हैं उससे आपकी प्रेगनेंसी रुकने के 110% चांसेस बनते हैं। थर्ड इंपॉर्टेंट गलती जो कि कपल्स नॉर्मली करते हैं वो उनकी Implantation के टाइम पे Relation प्लान करते हैं। बहुत सारे लोगों का ये कंप्लेंट आया है कि Relation प्लान करने के बाद उनको क्लॉटिंग के रूप में उनका रुका हुआ गर्भ भी आउट हो गया है। तो अगर इस तरह के संदेह अगर आपको लगते हैं, अगर आप बहुत दिनों से कोशिशें कर रहे हैं, संदेह में भी हैं, तो आप Relation को छोड़ सकते हैं। ये दस दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जिस समय आपके शरीर में Implantation हो रहा है, यानी कि जो आपका गर्भ है, नन्हा सा शिशु है, वो आपके गर्भाशय में चिपक रहा है, तो चिपकने के दौरान पे आपको कुछ ये सब गलतियां नहीं करनी चाहिए। वहीं पर अगर मैं फोर्थ गलतियों की बात करूं तो फोर्थ जो गलती होती है वो होती है हेयर वॉश करना। Implantation के दिनों में आपको हेयर वॉश भी नहीं करना चाहिए। हेयर वॉश के ऊपर सेपरेटली मैंने वीडियोस बनाए हैं जो कि मैं एंड स्क्रीन पे डाल दूंगी, तो आप देखना मत भूलिएगा।
लेकिन इसका अगर साइंटिफिक रीज़न की बात करूं तो मैं नटसेल में आपको यही बताना चाहूँगी कि इससे आपके प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा सडन ड्रॉप होती है और प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा अगर सडन ड्रॉप होती है उसके वजह से भी आपका रुका हुआ गर्भ भी गिर जाता है। तो आपको ये बेसिकली चार गलतियां नहीं करनी चाहिए। ऐसे अगर मैं गलतियों को और भी गिनवाऊँ तो बहुत सारी ऐसी गलतियाँ होती हैं जो कि कपल्स अपने प्राइवेट मोमेंट के दौरान भी करते हैं। तो बेडरूम में कुछ ऐसी गलतियाँ होती हैं जो कि कपल्स को नहीं करनी चाहिए, जो कि डॉक्टर्स आपको इतने खुल के नहीं बताते हैं। अगर वो आप जानना चाहते हैं तो एंड स्क्रीन पे एक वीडियो की लिंक आ रही होगी, बस उसे क्लिक करिए और सारी जानकारियाँ लीजिए और इन सारी गलतियों को आपको प्लीज़ नहीं दोहराना है। दुआ बस यही करूँगी कि सबकी प्रेगनेंसी जल्दी से जल्दी रुक जाए। इसी दुआ के साथ अब ये वीडियो एंड करती हूँ। Thank you so much for watching Twins My World.